आज की वीडियो हम लोग बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश Khadya Avam Rasad Vibhag भर्ती निकली हुई है। इसमें योग्यता की बात करें तो कोई भी ग्रेजुएशन आपके पास सिंपल हो तो चलेगा। कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा और क्या क्या इसमें और चीज़ मांगा गया है, सब कुछ वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। कितनी सैलरी है, किस दिन आप आवेदन शुरू कर सकते हैं, कब लास्ट डेट है, कितनी इसमें फीस लगने वाली है फॉर्म भरने में, सब कुछ वीडियो में डिटेल में आपको बता रहे हैं। तो यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से वैकेंसी जो है निकली हुई है, जो कि सम्मिलित प्रवर अवर वर्ग सहायक और पूर्ति निरीक्षक मुख्य परीक्षा, यानी कि आप Khadya Avam Rasad Vibhag में अधिकारी बनने का एक मौका मिल रहा है, जिसमें आपके पास पेट होना चाहिए। पेट में केवल आप पार्टिसिपेट किए हों, आपके पास एक वैलिड स्कोर कार्ड हो, इनवैलिड ना हो, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। बात करें ऑनलाइन आवेदन की तो बाईस अप्रैल से यानी कि आज से ही शुरू हो जाएगा। बारह मई तक इसका ऑनलाइन आवेदन चलेगा। बारह मई लास्ट डेट है और ऑनलाइन संशोधन करने की अंतिम तिथि उन्नीस मई है, यानी उन्नीस मई के बाद आप किसी तरह का कोई संशोधन नहीं कर पाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं मुख्य जो योग्यता है, यहाँ पे आपके पास पेट होना चाहिए, पेट में आप पार्टिसिपेट होने चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है कि वैलिड स्कोर कार्ड आपके पास होना ही होना चाहिए। अब बात करते हैं फीस की। फीस हम देख सकते हैं इसमें कितना चार्ज लग रहा है, तो पच्चीस रुपये सभी के लिए इसमें चार्ज रखे गए हैं। यहाँ पे सारी प्रक्रियाएँ जो है ऑनलाइन होनी है, तो ऑनलाइन ही इसमें अप्लाई करना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं यूपी ट्रिपल एस सी में प्रवर सहायक और अवर वर्ग सहायक के माध्यम से दो वैकेंसी यहाँ पे दो पोस्ट निकले हुए हैं, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ के पे स्केल पे यहाँ पे वैकेंसी है निकली हुई है। इक्कीस से चालीस वर्ष के बीच आपकी एज होनी चाहिए। बात करें वैकेंसी कितनी कितनी है, सब कुछ यहाँ पे टेबल पे देख सकते हैं। साथ ही Khadya Avam Rasad Vibhag की भर्ती भी यहाँ पूर्ति निरीक्षक के अधिकारी के माध्यम से आपको देखने को मिल रही है, जो कि तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ स्केल यहाँ पे लिखी हुई है, जो कि यहाँ भी एज आपको इक्कीस से चालीस वर्ष के बीच ही चाहिए। बात करें योग्यता की तो सभी पोस्ट के लिए आपके पास सिंपल ग्रेजुएशन होना चाहिए, कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री हो आपकी मान्य होगी। और यहाँ पे साथ में यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा ऐसे लोगों को जो लोग प्रादेशिक सेना में, स्टेट गवर्नमेंट या कोई भी सेना में दो वर्ष की अवधि तक सेवा किए हों, अथवा उनके पास यदि राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र हो तो भी उन्हें पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा, बाकी अन्य लोगों को फिर बाद में मौका दिया जाएगा, पहले इन लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो सब में लगभग लगभग वही चीज़ क्वालिफिकेशन मांग की गई है सभी पोस्टों के लिए। तो वैकेंसी निकली हुई है, आज से ही ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ है। आपको यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से आवेदन करना है। फिलहाल यदि इसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ करके इस पूरे पी डी एफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, ऑनलाइन आवेदन का लिंक प्राप्त करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको मेरे वेबसाइट पर जाना होगा। मेरे वेबसाइट पर कैसे पहुँचे वीडियो के लास्ट में सुन लीजिएगा। कुछ पूछना हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
मेरे वेबसाइट पर आने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप गूगल के सर्च बॉक्स में आ जाएंगे, गूगल पर टाइप कर सकते हैं नौकरी ऐप डॉट ब्लॉग स्पॉट। जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे और सर्च करेंगे सीधे मेरा ही वेबसाइट फिर आपको दिख जाएगा। और देख लीजिए इस पर नहीं करना है आपको, इस पर करना है। आप इस पर फर्स्ट लिंक पर आप क्लिक कर देंगे और सीधे मेरे वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ से भी मेरे ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुँच सकते हैं।